हाई यह वाला वीडियो परसंटेज के लिए और स्टूडेंट्स के लिए हैं जिन्होंने परसंटेज की क्लास अटेंड खी थी और यह शॉट वीडियो जो ट्रिक्स आयव अलड़ी एक्स्प्लेंड इन दी क्लास तो हम एक चोटी-चोटी ट्रिक्स बता देती हूं जिसको को देखके विडियो को देखके आपको गिवन असाइमेंट्स बहुत आसानी से सॉल हो जाएगा ऐसा टोल्ड यू सेंट का मतलब होता है हंडरे और पर का मतलब होता है आउट अफ जब कभी भी हम परसंटेज की बात करते हैं इसका मतलब है कि वह पर्टिकुलर नंबर आए होंगे पर्संटेज साइन्स दिनोट दाट पर्टिकुलर डिनॉमिनेटर इस हंडर्ड यदि अगर मैं आपको बोलूं कि मेरे 462 मार्क्स हैं तो डेफिनेटली आप पूछेंगे कि कितने मेंसे 462 है सो दिक परसंटेज साइन प्रेजान डिनॉमिनेटर इस ऑटोमाट को पी बाई क्यू को परसंटेज में कनवर्ट करो तो आप उसको मल्टिप्लाइबे हंडर्ड करेंगे इस इस दिव वेरी वेरी बेसिक थिंग और यह इतनी आसान है कि पिपर में पूस्ता भी नहीं है तो काइंड क्वेश्चिन एग्जामिनर विल आस्क्यू नंबर वान and now it is 92 rupees the price of sugar was 90 rupees and now the price of sugar is 92 rupees तो what is percentage change percentage change अगर मैं कहूं 2 rupees का change आया and denominator में what was the original price original price was 90 rupees into 100 क्यूंकि हम percentage की बात कर रहे हैं तो the answer will be 100 upon 45 okay 100 upon 45 percent तो percentage का formula हुआ change divided by original into 100 as simple as that अगर इस में आपका answer negative में आता है तो this denotes कि basically net change जो है वो decrease हुआ है और अगर positive आता है तो net change increase हुआ है okay so percentage change के अपर जितने questions आपलो कीजे नेक्स वीडियो में मैं successive increase or decrease explain करते हूँ thank you